Uttarakhand के राष्ट्रीय राजमार्ग चौहत्तर वन्य जीवों की कब्रगाह बनता जा रहा है, जहां पिछले कई सालों से वाहनों की चपेट में आने से वन्य जीव अपनी जान गंवा चुके हैं। हाल ही में हुए सर्वे के मुताबिक पिछले छह महीनों में 250 से ज्यादा वन्य जीवों की मौत वाहनों के चपेट में आने से हुई है। वहीं वन विभाग ने स्थिति को देखते हुए नेशनल हाईवे अथॉरिटी के साथ मिलकर हॉट स्पॉट चिन्हित किए हैं, जिनमें से तीन जगहों पर फ्लाईओवर और अंडरपास बनाए गए हैं।
कि इसमें वन्य जीवों के सुरक्षित आवागमन के लिए भी कुछ व्यवस्था निकाली जाए। इस पे वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट के द्वारा भी इसमें अपने एक शोध किया गया है, विभाग के द्वारा भी इसमें हॉटस्पॉट्स आइडेंटिफाई किए गए हैं और न्यूनतम तीन क्षेत्र ऐसे चयनित किए गए हैं जिनमें जानवरों को आवागमन के लिए अंडरपास या ओवर पासेस की व्यवस्था बनाई जाए। इसके लिए जो क्षेत्र थे उनका चयन चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन साहब की के द्वारा निर्धारित टीम और एनएचएआई के सदस्यगणों के द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है।
वहीं नजीबाबाद राष्ट्रीय राजमार्ग के चौड़ीकरण का कार्य भी शुरू हो चुका है, जिसके चलते इस मार्ग से हजारों पेड़ों को काटा जा रहा है, जिससे वन्य जीवों के संरक्षण में और भी ज्यादा संकट पैदा हो गया है। Punjab Kesari Tv के लिए हरिद्वार से सतीश गुजराल की रिपोर्ट।